साइंस एंड टेक में आज हम भारत के द्वारा डेवलप किए गए NexCAR19 Therapy के बारे में समझेंगे। NexCAR19 Therapy को कार टी सेल थेरेपी के नाम से भी जाना जाता है। इसे मुख्य तौर पर कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए बनाया गया है। इसे बनाने वाली कंपनी का नाम इम्यूनो एक्ट है, जो कि आईआईटी बॉम्बे में स्थापित है। अब समझते हैं NexCAR19 और उसके फंक्शन के बारे में। NexCAR19 में next denote for next generation, C for chimeric, A for antigen, R for receptor तथा 19 एक तरीके का प्रोटीन है जिसे CD19 के रूप में जाना जाता है। यहाँ CD means cluster of differentiation है, जो एक तरीके का नॉमेनक्लेचर सिस्टम है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि हमारे शरीर की अपनी एक पूरी आर्मी होती है जो इसे बाहरी अटैक से बचाती है। जैसे आर्मी की अपनी अलग-अलग टुकड़ी का अलग-अलग काम होता है, वैसे ही हमारे शरीर की आर्मी का भी अलग-अलग काम होता है। जैसे एंटीबॉडी हमारे शरीर में आने वाले एंटीजेंस जैसे बैक्टीरिया, वायरसेस आदि को आइडेंटिफाई करने तथा टी सेल एंटीबॉडी द्वारा मिली इस जानकारी के आधार पर बैक्टीरिया, वायरसेस को डिस्ट्रॉय करने का काम करती है। लेकिन कभी-कभी एंटीबॉडी और टी सेल में तालमेल न बैठ पाने की वजह से कुछ फॉरेन पार्टिकल जैसे एचआईवी वायरसेस हमारे शरीर पर कब्जा कर लेते हैं। इसी तरीके से जब टी सेल हमारे शरीर में पनप रहे कैंसर को पहचान नहीं पाता है तो कैंसर की वजह से हमारी मृत्यु हो जाती है। इसी से निजात पाने के लिए हमारे इंडियन साइंटिस्ट ने एक ऐसे टी सेल का निर्माण किया जिसमें आइडेंटिफाई करने के साथ-साथ डिस्ट्रॉय करने की भी क्षमता हो, और उन्होंने इसे नाम दिया कार टी सेल यानी chimeric antigen receptor T cell, और कैंसर सेल को टारगेट तथा एलिमिनेट करने की इस थेरेपी को कहा गया NexCAR19 Therapy. Science and tech की अधिक जानकारी के लिए विजिट करें हमारा YouTube channel Beginning Of Bhavishya.